मैं 6X 5.3 MIU 10 Pi Rome for Redmi Note 5 Pro हाई फैंस राजे शेर फॉर्म टेक्नोबस.ड़ आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैं 6X 5.3 रोम के बारे में जो की फाइनली Redmi Note 5 Pro यूजर्स के रिलीस हो चुका है मैं बताऊंगा आपको इसके नदे क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं क्यों ये आपके स्टॉक MIU 10 से काफी अलग है और कैसे आप इसको इसली अपने Redmi Note 5 Pro में इंस्टॉल कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं तो यह दिखिए इस टाइम पर आपकी स्क्रीन के उपर इसका और स्पेक्स पेज है डिवाइस मॉडल रेड्मी नोट 5 प्रो MIU 10 MSA 5.3 है ये एंडूइड वर्जिन 9.0 पाइपे रन करता है आपको 1st of June 2019 का देखने को मिलता है जो की latest security patch है Jio का vault sim perfectly इसमें काम कर रहा है आपको ऊपर देख पार होंगे vault का icon देखने को मिलता है इसके अंदर आपको कोई भी unwanted MI के applications नहीं देखने को मिलते हैं 3rd party themes को ये support करता है और 3rd party fonts को भी support करता है जो आप अपने MIU 10 के stock home के अंदर यूज नहीं कर सेथे हैं आप इसके उपर tap करेंगे तो आपको कुछ ऐसे options मिलते हैं wall paper, widget, settings और उपर done का आप settings में जाएंगे settings में जाके आप जो home button है उसके सारे के सारी settings होते होते हों screen की वो check कर सेथे हैं app vault, lock screen, home layout आपको इसके अंदर grid size काफी सारे मिल जाते हैं जितने आपको MIU 10 के stock room में नहीं देखने को मिलते हैं देखी काफी सारे मिलते हैं आपको 4x6 से लेके 7x8 तक के आपको इसके अंदर grid size मिलते हैं hide icon कर सेथे हैं आप automatic closing of folders option मिलता है blur background कर सेथे हैं folder का settings में और settings में देख पारे होंगे आप video quality आप इसके अंदर 4K की recording कर सकते हैं सबसे अची बात यह है कि आपको इसके अंदर sky mode बिल जाता है sky mode होता है कि क्या है कोई भी picture आप click करते हैं जिसमें आपके background में cloud होता है आप edit में जाएए let your filters में जाएए अपको यहाँ anymore Moon Lum vibrer देशते हैं इस तरीके से आपगी Sky mode का filter ओए इसके आपको प्रस्पान कर सकती है camera ओबराल जयें और्वेक्ति काम कर रहा है आपको portret mode square mode इये सारे mode मिल जाते है pen remote mode और manual mode मिल जाता है जिसके अदर आपको देख पाले होंगे डिस्प्ले के अंदर आपको डिस्प्ले साइज, ब्राइटनेस लेवल, रीडिंग मोड, कॉंट्रास्ट और कलर्स के आपको डार्क मोड बिल जाता है, जो की पॉफेक्टली काम कर रहा है, आप जैसी डार्क मोड इसके इनेबल करेंगे, आपके स्कीम जो है आप फोन की, वो फूल डार्क हो जाती है, इस सिस्टम वाइट कॉल अपकी कॉल स्कीन, मैसेज, सेटिंग सब आपके डार्क मोड में चले जाता है, मैक्सिम ब्राइटनेस दूरिं कॉल्स का भी आपको ऑप्शिन मिलता है, सिस्टम फॉन्स को आप चेंज करते वालपेपर में जाएंगे, तो आपको वही नॉर्मल वालपेपर मिलते हैं, उसमें कुछ चेंज नहीं है, तीम में सबसे अच्छी बात यह है कि आप माई एकाउंट में जाएंगे, तो आपको कस्टमाइज तीम के अंदर, आप फुली अपने फोन को कस्टमाइज कर सकते आप उसकी लॉकसाइज, स्टेटस बार, आइकन, मेसेजिंग, डायल पैट, फेवरेट स्ट्रे, बूट अनिमेशन और बूट और ओडियो को कम्प्लेटली चेंज करते हैं, थर्ड पार्टी थीम्स को यह सपोर्ट करता है, आपको इसके अंदर ट्रांस्परेंट वालपे इसली जाके मेरेज करते हैं, लोग स्केन में फिंगर पेंट और फेस डाट परफेक्टली काम करर रहा है, ये देखिए, मैं फिंगर पिंगर पिंट से अनदर एजली जाके सेटप करते हैं, आपको स्मार्ट कावर मोड और पॉकेट मोड भी आप इसके अंदर देख पाते के लिनटीए कर सकते हैं काँछ बारे कुछ ने आप्षिन यायू साथ यू साथ हाइड अलारम और ही ब्लुटूथ के भी आपको इसके अंदर आप्षिन आप देख पाते हैं में आपको दिखाई चुका हूँ हो शारी देख चुके हैं फुल स्कीन जस्टर साथ को मिल जाते हैं मेरे बटन साथ कि अंदर कर सकते हैं साथ इसाथ आपको स्क्रीन टाइम यान डिजटल वेल बिंग का फीचर मिल जाता है जो आपकी पूरी डेलिव ऐक्टिविटिस वारे AI Preloading जो की काफी अच्छा फीचर है वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है बाकि आपको Emergency, SOS, Google Additional Settings में सारे का सारे options वहीं देखने को मिलते हैं जो overall होते हैं आपको App Lock का भी इसके अंदर option मिल जाता है तो यह सारी options आपको इसके अंदर मिल जाते हैं सबसे अच्छी बात यह है कि Camera to API इसके अंदर enabled है आपको इसके अंदर गूगल Camera डिरेकली इंस्टॉल कर सकते हैं आपको इसके दर दो option मिलते हैं इंस्टॉलेशन के टाइम पर कि आपको अपना फोन रूट करना है कि नहीं करना है विद्षैंद सकते हैं आपको इसके नदर प्रेंट अब्सिण और कंडियर कर सेंब्सक्राइब आपको यहां सब्सक्राइब मिल जाता है सब्सक्राइब सर् contexts etc या अपनी RAM को clear कर सकते हैं ताकि आपको अच्छे performance मिले तो मैं PUBG को launch किया है ताकि आपको मैं दिखा सकते हूँ आप PUBG कौन से mode page में खेल पाते हैं तो यह दिखिए इस ताइम पे आपकी scheme के PUBG का graphic page है आप इसके अंदर balance mode और frame rate को medium पे रखके ही game को खेल सकते हैं आप इसके अंदर नहीं खेल सकते हैं तो overall देखा जाए तो रोम काफी perfect है काफी smoothly काम कर रहा है कोई such as issue नहीं है कोई bug wear देखने को नहीं मिला है मुझे अभी तक अब बात करते हैं आप इसको install कैसे करेंगे इंस्टॉल करने के लिए सिर्फ आपको एक zip file चाहिए जिसको आप अपने फोन में save कर लेंगे यह वो zip file मैसिक 5.3 की इसका link में डिस्टेशन में डाल दूंगा 1.53 GB के आसपास की file है इसको आप save कर लेंगे और उसके बाद आप अपने phone को switch off करेंगे और custom recovery बूट करेंगे हम पिछ black recovery यूज़ कर रहे हैं तो हमारा phone जो है पिछ black recovery में यूज़ बूट होगा तो इसके लिए volume up और power के बटन को hold रखिए कि एक देर में आपका फोन जो है आपका कस्टम रिकवरी पे बूट करेगा तो यह रिकि हमारा फोन ज्यों स्फानर को डिलीड कर देनेगे इंटरनल स्टोरेज को आप नहीं करेंगे दरवाइस अपकी सारी फाइल पर डेलीड यज़ेंगे बैकक अब हमेशा दिलीजे किजि अब आपके सामने इनका installer खुलेगा जिसमें मैं बताऊंगा आपको रूट करना है कि नहीं करना है वह option कहा होता है तो इसको next करेंगे next करते हैं आप से पुछेगा host file इसको ऐसी रहन देजेए आप कोई भी audio engine चुन सकते हैं इसके निदर चार तरीका आपको audio engine मिलते हैं जैस इंस्टेंट मिल नहीं चाहिए यह आपको एफ़ेडियों नहीं चाहिए उसको select कर दीजिए और next कीजिए उसके बाद कौन से बूट अनिमिशन चाहिए कौन से design style को next किजिए उसके बाद जो है यह आपके फोन के इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा यह ने बाउट वान आप इस रोम को अपने Redmi Note 5 Pro के अंदर इंस्टॉल करवाएगी मैसी क्रोम जो है इस टाइम का मॉड़ेट बेस्ट रोम माना जाता है इसकी बैटरी परफॉर्मेंस और अपनी परफॉर्मेंस के लिए काफी पॉपॉलर है और मोस्टली जो भी बंदा किसी मॉड़ेट रोम पर आना चाहता है तो फस्ट प्रफ्रेंस उसकी यही होती है कि मैसिक्स रोम पर ही जाया जाए यह काफी टाइम से मार्केट में है और इनके डेवलपर काफी मेहनत करते है इस रोम को बनाने में है आपको यह रोम एक बाद जरूरू ट्राइक करना चाहिए क्योंकि इसके इंदर जो फीचर्स हैं वो आपको आपके M.I.U.10 के स्टॉक रोम के अंदर नहीं मिठते है आप इसके पर एक बार आएंगे आप आप इस टॉक रोम पर जाने की सोचेंगे भी नहीं यह मेरा फेवरेट M.I.U.10 के अंदर modded रोम अगर सेकेंड रोम में इसे पुछ जाए अपने Redmi Note 5 Pro के अंदर इंस्टॉर कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ आपको आज का यह वीडियो और यह रोम पसंद आपको प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू करिजेगा और लाइक कमेंट शेकरना मत भूलीगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ट हुआ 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 है